प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी की पुस्तक के पाठ चौदह स्वर्ण नगरी की सैर का अध्ययन करेंगे, जिसमें जैसलमेर के बारे में बताया गया है। तो देखिए, सबसे पहले पाठ के परिचय को जानेंगे। इस पाठ में राजस्थान की सीमा के सजग प्रहरी प्रमुख शहर स्वर्ण नगरी जैसलमेर का सुंदर वर्णन किया है। इस पाठ में जैसलमेर की सैर के बहाने वहां के रेत के धोरों, हवेलियों की स्थापत्य कला, मंदिरों, झरोकों और किलों का सजीव वर्णन किया है। जहां एक ओर रेत के अथाह समंदर की खूबसूरती का विस्तृत वर्णन किया गया है, वहीं दूसरी ओर जैसलमेर के प्राकृतिक सौंदर्य, वनस्पति, वहाँ के खान पान, रहन सहन, पहनावे और लोक संस्कृति का वर्णन भी किया गया है। इस पाठ के माध्यम से पाठक जैसलमेर के विषय में महत्वपूर्ण व विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकता है। अब देखिए पाठ का आदर्श वाचन। भारत की पश्चिमी सीमा का सजग प्रहरी है जैसलमेर। इसे स्वर्ण नगरी, हेमनगर, भड़केवाड़ आदि नामों से भी जाना जाता है। तो ये जैसलमेर शहर के अन्य नाम हैं, इनको आपको याद रखना है। रेतीले धोरों ने जीवन को दुर्गम बना रखा है, लेकिन यहाँ की सुंदरता को देखकर लोग दांतों तले उंगली दबा लेते हैं। हमने सुना था जिस प्रकार लाखों लोगों के अंगूठे पर बनी रेखाएं मेल नहीं खाती, वैसे भी यह स्वर्ण नगरी विश्व के किसी शहर से मेल नहीं खाती है। इतनी सारी बातें सुनने के बाद हमारी पूरी पांचवी कक्षा के विद्यार्थियों ने घूमने का निर्णय किया। सर्दी की छुट्टियों में हिंदी के अध्यापक संदीप जी के साथ हम जैसलमेर के लिए रवाना हुए। बीकानेर से रेल रात में चली। बरकत, मुरली, रोनित, किशोरी और हम हंसी खुशी मजाक करते सो गए। सुबह जैसलमेर के करीब पहुंचे तो देखा सूरज की किरणें जैसलमेर दुर्ग के पाषाण कणों को चमका रही हैं। जैसलमेर पहुंचे, होटल में ठहरे, तैयार होकर घूमने निकले। सबसे पहले किले को देखना तय हुआ।
किला त्रिकूट पहाड़ी पर बना हुआ था। इसे त्रिकूटगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। महारावल राव जैसल ने इसका निर्माण करवाया। हम प्रथम पोल अखय पोल से होते हुए दुर्ग के ऊपर पहुँचे। किले की सड़क भी पत्थरों से बनी हुई है। वहाँ हमने रंग महल, मोती महल, जैन मंदिर देखे। लक्ष्मीनाथ के दर्शन भी किए। इनके पत्थरों पर कलात्मक खुदाई वाली देवी देवताओं की प्रतिमाएँ बनी हुई हैं। दुर्ग के चारों ओर निन्यानवे बुर्ज हैं। ये बुर्ज दुर्ग को मजबूती प्रदान करते हैं। इसे हवेलियों व झरोखों की नगरी भी कहते हैं। यहाँ पटवों की हवेली, नथमल की हवेली, सालम सिंह की हवेली आदि दर्शनीय हवेलियाँ हैं। इनके झरोखों पर की गई नक्काशी लाजवाब है। इनका सौंदर्य देखकर हम आश्चर्यचकित रह गए। मतलब कि जैसलमेर शहर बहुत सुंदर है। हवेलियाँ देखने के बाद हम गड़ीसर गए। यह तालाब सदियों से यहाँ के बाशिंदों की प्यास बुझाता आया है। यहाँ का प्रत्येक पत्थर सौंदर्य बिखेरता नजर आता है। इसी की पाल पर मुक्तेश्वर मंदिर व बगीचियाँ बनी हुई हैं। दर्शन मोहित अनुराग को थकान महसूस होने लगी। हम होटल में जाकर आराम करने लगे। दूसरे दिवस हमने बादल विलास और जवाहर विलास देखे। अमर सागर के जैन मंदिर व कुलधरा देखकर हम सम पहुँचे। वहाँ रेत का अथाह समंदर हमें बरबस ही अपनी ओर खींचता है। हम सम के धोरों की मखमली रेत पर खूब नाचे गाए। वहाँ ऊँट की सवारी ने बहुत रोमांचित किया। सूर्यास्त ने अपनी लालिमा बिखेरी और हम जैसलमेर लौट आए। रात में कैर सांगरी, पंचकुटा की सब्जी व दाल बाटी चूरमा का आस्वादन किया। अगले दिन बड़ा बाग की छतरियाँ और वुड फोसिल पार्क को देखा। बस का रुख पोकरण की ओर हुआ। पोकरण का शक्ति स्थल देखकर सभी का सीना गर्व से फूल गया। सेवली गाँव स्थित कदलीवन धाम के भी दर्शन किए। बस बीकानेर की ओर चल पड़ी।
हम सभी आज भी इस यात्रा को याद करते हैं तो रोमांचित हो जाते हैं। उस समय खींचे गए चित्र आज भी उस यात्रा की याद ताज़ा कर देते हैं। वास्तव में वह यात्रा भुलाए नहीं भूली जाती। बच्चों, अब इस पाठ में आए हुए प्रश्नों के उत्तरों को पढ़ेंगे और याद करेंगे। सबसे पहला, किला किस पहाड़ी पर बना हुआ है? आंसर है त्रिकूट पहाड़ी पर। अगला प्रश्न, जैसलमेर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? आंसर, महारावल राव जैसल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, गड़ीसर पाल पर बने मंदिर का क्या नाम है? आंसर, मुक्तेश्वर मंदिर। जैसलमेर में रेत का अथाह समंदर कहाँ स्थित है? आंसर है सम के धोरों में। अगला प्रश्न, जैसलमेर दुर्ग का क्या नाम है? आंसर, त्रिकूटगढ़। अगला प्रश्न, जैसलमेर किले में स्थित दर्शनीय स्थलों के नाम लिखिए। आंसर, रंग महल, मोती महल, जैन मंदिर, लक्ष्मीनाथ जी का मंदिर आदि जैसलमेर दुर्ग में प्रमुख दर्शनीय स्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसे हवेलियों और झरोखों की नगरी भी कहते हैं, क्यों? आंसर, क्योंकि यहाँ पर पटवों की हवेली, नथमल की हवेली, सालम सिंह की हवेली इत्यादि हवेलियाँ दर्शनीय हैं। इनके झरोखों पर बनी नक्काशी उत्कृष्ट है, इसलिए इसे हवेलियों और झरोखों की नगरी कहा जाता है। स्वर्ण नगरी में दर्शनीय स्थलों की क्या-क्या विशेषताएं हैं? आंसर, स्वर्ण नगरी के दर्शनीय स्थल अत्यंत कलात्मक हैं। इनके पत्थरों पर देवी देवताओं की प्रतिमाएं बनी हुई हैं। हवेलियों और झरोखों पर लाजवाब नक्काशी की गई है। दुर्ग के पत्थर स्वर्ण की भांति चमकते हैं। दुर्ग के चारों ओर बुर्ज बने हुए हैं जो दुर्ग को मजबूती प्रदान करते हैं। इस प्रकार से इन सभी प्रश्नों को आपको ध्यानपूर्वक पढ़कर इनके उत्तरों को कॉपी में लिखना है और याद करना। धन्यवाद।